महिंद्रा ने भारत में पहली बार B-05 के साथ XUVE-9 को आधिकारिक तौर पर पेश कर दिया गया है सवस की B-Range इंगलो प्लेटफॉर्म पर आधारित है जिसे महिंद्रा ने फोस्वेगन के सहयोग से बनाया है महिंद्रा XUVE-9 और बॉन इलेक्ट्रिक प्लेटफॉर्म पर आधारित है लंदन लॉंच इवेंट में महिंद्रा ने XUVE-8 के साथ SUV का प्रदर्शन किया जिनने 2024 के अंध तक ओफिशियल तौर पर लॉंच किया जाएगा इंगलो प्लेटफॉर्म फोक्सवेगन के में प्लेटफॉर्म की तरह है इसमें हाई डेंसिटी बैटरी वाले सबसे हलके स्केटबोर्ड है इसके अलावा कंपनी ने यह भी बताया था कि यह नया EV प्लाटफॉर्म भविश्य की सभी तक्निकों का समर्थन करने के लिए तैयार है जिसमें हैड़ अप डिस्प्ले, 5G कनेक्टिटी और ओवर देयर, OTA, अप्देट और H2 शामिल है महिंद्रा XUV E9 और महिंद्रा B05 दोनों में Scorpion, अप्देटेट थार, XUV 700 और अप्देटेट बोलेरों जैसे नए मॉडल की SUV काफी पसंद की जा रही है लेकिन भारत में आने समय में इलेक्ट्रिक पर ज्यादा फोकस होगा और XUV E9 और B05 दो प्रमुक उत्पादों को शांदार बिक्री मिल सकती है महिंद्रा XUV.E9 अवधारणा के 2025 के अप्रेल से उत्पादन शुरू होने की उम्मीद है और यहाँ एक पूरी तरह से नया उत्पाद है इसकी लंबाई 4790 मिमी, चौड़ाई 1905 मिमी और उचाई 1690 मिमी है इसमें 2775 मिमी विलबेज भी है XUV B.05 लंबाई में 4, 370 मिमी, चौड़ाई 1900 मिमी और उचाई 1635 मिमी के साथ तुन्नात्मक रूप से छोटी है इसे एक प्रीमियम मिड साइज SUV के रूप में पोजिशन किया जाएगा दोनों मॉडल के स्पेसिफिकेशन अभी सामने नहीं आये है और नहीं XUV.E9 के केबिन फीचर्स का खुलासा हुआ है लेकिन XUV B.05 कॉनसेप्ट SUV के केबिन को शोकेस किया गया है और इसमें इंफोटेन्मेंट और ड्राइव स्टाटिस्टिक्स दोनों के लिए एक बड़ी कनेक्टेड डिस्प्ले स्क्रीन यूनिट, स्टीरिंग वील पर डिजिटल स्पीड डिस्प्ले एक आलिशान फैबरिक लेड डैशबोर्ड और एक कर्वड सेंटर कंसोल है